जमाना हो गया बुलन शहर में आये हुए बड़ी बड़ी सभाएं बुलन शहर में हुई है पिछले तीस साल से मैं जनता के बीच में जाता रहा हूँ कहीं सम्मेलान कहीं सभाएं और हर एक का मकसद बस एक रहा है देश के किसानों की कैसे मदद की जाएं किसान हमारे आर्थी किस्थिती की रीड है सबसे जादे काम अगर किसी में मिलता तो गाओं में खेती में ही लोगों को मिल रहा है और इस सभा में जब मैं आ रहा था मेरे एक मित्र ने कहा मित्र ने ना कहा कि जाके ज़रा जोश भर देना मैं आया तो मैं देख रहा हूँ आपने तो मुझे में जोश भर दिया आप नराज हो आप परिशान हो पिछले छे महीने एक साल दो साल से मैं देख रहा था हर एक वर्ग परिशान है किसान मजदूर नौजवान दलेट व्यापारी किसी की बोलने की हिमत नहीं हो रही थी मीटिंग करो तो पचास रोग आ जाएंगे एक जाके डियम को ग्यापन दे देंगे लेकिन वो जमाना जब किसान को गन्ने का दाम ने मिला और किसान एक खटा हो गया और सरकार जुकी याद है कि इन सरकार एक अध्यादेश लाई थी कि अब प्रदेश सरकार किसानों का दाम तैने करेगी केंद सरकार तै करेगी और अगर वो अध्यादेश कानून बन जाता तो उस साल आपको एक सो उन्तिस रुपए गन्ने का दाम मिलने वाला था हमने आप इखटे हुए दिल्ली में सरकार जुकी अध्यादेश वापस हुआ और आपको 270 तक गन्ने का दाम मिला था याद करो याद करो याद करो याद करो कितना ब्यास दिया करते थे तुम लोग अपने लोन पे 14 परसेंट 17 परसेंट मकान बनाने के लिए 6 परसेंट व्यापारी को 8 परसेंट किसान को 14 परसेंट पर ब्याज मिला करता था मैंने अंदोलन चलाया मैं मंत्री था बाजपई सरकार में सारे बीजेपी के लोग मुझे नराज हो गए मैंने सरकार छोड़ी लेकिन आपका ब्याज आप पांच रुपेर साथ प्रतिशक पे पहुंच गया तो यह जो घटना हुई है यह छोटी घटना नहीं है यह सुनियों जित था सरकार डरी होई थी कि किसान परेशान है कहीं ख़़ाना हो जाए कहीं खटाना हो जाए कहीं अपने मन की बात ना करने लगे मूदी की बन के बाद तो सुनते सुनते तंग आ गए ना सरकार को लगा कहीं जनता अपने मन की बात ना सुनाने लगें इसलिए उन्होंने सोचा कि जयंत के उपर हमला कर दो किसी की फिर बोलने की हिमत नहीं परेए यहां पुलिस के बहुत लोग ख़रे मैं कहना चाहूंगा आप सोतंद्र भारत की पुलिस हो आप जनता की मदद करने के लिए पुलिस में हो आप कानून व्यवस्था कायम करने के लिए हो अपराधियों को रोकने के लिए हो आपका गाम जनता को ठोकने का नहीं है और जो यूपी का मुख मंत्री कहता है ठोक दो इस आने वाले चुनाओं में बैलेट बॉक्स से हम योगी को ठोक देंगे रोजगार खतम हो रहे हैं रेलवे बेची जा रही है एरपोर्ट बेच जा रहे हैं सरकारी कंपनी बेची जा रही है टीवी में अब आपको अलू का दाम दिखारी नहीं देगा किसान की आत्भत्यों की खबर नहीं होगी बिरोजगारी का रेच नहीं बताया जाएगा तीवी बैठ के किस तरह आपस में ललाया जाएगा उसके अलावा कोई काम आज के दिन नहीं हो रहा है जोश जादे हैं लोगों में और वो गुस्टा आपस में नहीं है गुस्टा तो मोधी के खिलाफ है योगी के खिलाफ है अपनों पर मत उतारो मौका मिलेगा इस पजातंतर में तुमको कितना ही दबा लें कितना ही अखबार और टीम ये खरीद लें जब ये जनता ओट खड़ी होती है कोई सरकार बचने वाली नहीं है और आज ये जनता खड़ी हो रही है क्यों कब तक सहेगी अगर यही नीतियां चोती रही तो गरीबी के रेखा में 50% आदमी डूब जाएगा क्या हाल हुआ मजदूरों का 45 डिगरी में बीवी बच्चों के साथ 400 किलो मीटर तक पैदा जा रहे थे क्या डियम हर दो किलो मीटर पे एक ढबा नहीं खोल सकता था हर जिले में 1500 सरकारी बस खाली पड़ी हुई है क्या उन बसों से उनको घर नहीं पहुँचा आ जा सकता था लेकिन मोधी के दिल में एक भी आवाज उसकी तरफ से उन गरीम मजदूरों के लिए नहीं उठी मन की बात तो होती रही इसी तरह हर वर्ट को देख लीज़े किसान की आए दुगनी कर देंगे पहले तो बोले हमने सोयल कार्ड बना दिया है सोयल आपके जमीन का क्या हाल है उसका एक कार्ड आपको दिये दिया इससे जमीन दुगनी हो जाएगी आए दुगनी हो जाएगी मैं लाल के लिए से भाशन सुन रहा हूँ पधान मंतरी का योगी जी का हर महीने हमने गन्ने का दाम दे दिया योगी जी कभी थोड़ा शर्मार के कह देते अगले महीने दे देंगे भया ऐसे जूटों की सरकान मैंने कभी नहीं देखी भया अगर तुमाई घर में कोई बच्चा जूट बोलेगा तो एक चांटा मारोगे ना मारोगे ना तो अब किसको जाता मारोगे अब और कुछ कहने की जरूरत है क्या एक एक वोट मैं महिलाए नहीं देख रहा हूँ या वो भी जिम्मेदारी आपकी है वो भी जिम्मेदारी आपकी है एक एक वोट पड़नी है ये लोगदल सबा का गठबंदन इसको अब कोई रोकने वाला नहीं है जित्दा अबाद आप एक एक चीज देख लो नोट बंदी अच्छी थी बुरी नीती थी कम सब्सक्राइब नोट चपवा लेते पहले आर भी आई से नहीं पूछा फिर जी एस्टी लगा दिया किस तरह लागू होगी क्या कानून होंगे वो नहीं बनाया रात को बारे बजे लगा दिया पाज घंटे के अंदर सारा देश बंद कर दिया सारी बिस्निस ठप कर दी ना सीफ मिनिस्टर से पूछा ना अफसरों से पूछा बोला रात के बारे बजे पाठ वजे घोषना हो गई सब चीजें बन जो आदमी किसी की बात ने सुने क्या ऐसा आदमी सब्ता में आना चाहिए कभी गल्पी हो सकती है लेकिन अगर आप लोगों की सुनोगे फिर एक घोषना हुई 21 दिन में कोरोना खतम कर देंगे किस साइंटिस से पूचा था मोधी जी आपने कोई साइंटिस कह रहा है सब कह रहे है चलेगा अभी महिनों चलेगा लेकिन मोधी जी ने कह दिया 21 दिन में खतम करोगे और आपना थाली बजा दी मौमबत्ती जला दी भाईया ऐसे जूटों के चक्कर में मत पड़ो समस्याओं के बारे में मुझे आपसे बताने की जरूत नहीं है बच्चों का क्या होगा क्या ओनलाइन पहाई हो रही है बच्चों की क्या जो आपके लोग नौजवान इंजीनियरिंग, टेक्निकल दिग्री, एग्रिकल्चर की दिग्री लेने चाहा है थे कहीं कोई उन्वस्टी खुली हुई है नोक्रियां खतम हो रही है लेकिन हमारी टीवी क्या दिखा रही है शुशांत राजबूत की हत्या हुई या आत्म हत्या हुई इनको आप्स की कोई चिलता नहीं है अरे भईया आप तो हमारे मोदी जी ने एक नई छोरी निकाल लिए बाभारी साइंटिस्ट है ये इसने कहा है कि सब टर्बाइन लगा दो हवा से पानी निकाल लेंगे और हवा से उक्सीजन निकाल लेंगे आप तार्बंड हो याग और डायोक्साइड पर नाइट्रोजन पर रहना ऑक्सीजन तो मोदी जी निकाल लेंगे हवास एक ट्यूब लगा देना नाली में उसमें चाय बन जाएगी पकोड़ा खुदी बनाना पड़ेगा अरे वैया आप परहे लिखे होश्यार आत्मियों कुछ बेपड़े हैं कुछ जादे परहे हैं सब हैं कुछ अमीर हैं कुछ हैं कोई व्यापार कर रहा है कोई नौकरी कर रहा है आप एक आदमी बता दो जो आज खुश हो इस सरकार से सिवाए बीजेपी सारे देश में हर एक डिस्टिक में महल बना लिया यह पैसा कहां से आया भई कहां से आ गया इतना पैसा किसी पोलिटिकल पार्टी ने कर पाई आज तक ऐसा तो सिवाए पैसा खीचने के इनका और कोई बतलब नहीं है आज कोई नौकरी कोई ठेका कोई ट्रांसफर आरे से सक्रेटरी के बिना नहीं होता है नविजों से एक्जाम लिया जाता है रिजल्ट नहीं आता है अब यह एक नई गोशना हुई है रेलवे पे नौकरी खतम कर दी बहुत सी बोले अब जो हायर करेंगे 11 साल के लिए सिर्फ हायर करेंगे 11 साल के बाद क्या करेगा वो कहीं नौकरी मिलेगी उसे फिर नई पुलिस की भरती होगी उसमें 5 साल तक वो टेंपरेरी हैगा जिसे आप पे ठोकता रहे आपको यह योजना है इनकी और कोई योजना इनके पास नहीं है तो आप मुझे बता दो तीन तारीख को क्या करोगे दोनो हाथ उठा के दोनो हाथ हल्ला मचाके जाना है हल्ला मचाके एक एक वोट पड़े जाहिन मैं चोही साथ का बहुत क्या जाहिए